फ्रेंज आप सभी का विलकम है मेरे यूटूब चैनल टॉक्टू गुरू जी पर आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कीवर्ड प्लानर के बारे में अगर आपका यूटूब चैनल है या आपकी कोई विबसाइट है और आप कीवर्ड सर्च करना चाते हैं उसका वाल्यूम पता करना चाते हैं CPC या कॉंपेटिशन देखना चाते हैं तो आप कौन सब फ्री टूल यूज़ करेंगे सबसे पहले आपको एक दो कीवर्ड सर्च करके बताता हूँ यूटूब पर भी और गूगल पर भी कि आप जब कीवर्ड सर्च करते हैं तो किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए वेबसाइट डिजाइनिंग मैं सर्च करता हूँ यहाँ पर हमने लिखा वेबसाइट डिजाइनिंग अब देखेंगे कि जैसे ही हमने ये दो कीवर्ड लिखा यहाँ पर आपको इसके जस्ट बगल में दो चीज़ें दिखाई दे रही है एक यहाँ पर 29,000 slash MO इसका मतलब है कि एक महिने में 29,000 बार ये कीवर्ड सर्च किया जाता है और इसका जो CPC है वो 10.21 डॉलर से लेकर 0.7 डॉलर इसका मतलब यह होता है कि जो एडवर्टाइजर है वो इस कीवर्ड पर इतने पैसे पे करते हैं Google को और आपको मालुम है जो Google को एडवर्टाइजर पे करते हैं उन ही से कुछ कमिशन हम यूटूबर्स को मिलता है और जो वेबसाइट पर AdSense यूज़ करते हैं उनको मिलता है अब अगर मैं यह डिजाइनिंग वर्ड यहां से हटा दूँ फिर आप कीवर्ड देखेंगे कैसे बढ़ जाता है तो मैं इसे हटाता हूँ फिर आप देखेंगे कैसे कीवर्ड बढ़ता है अब आप देखें सिर्फ हमने वेबसाइट लिखा तो अगर वेबसाइट कीवर की volume जादा है और इसका CPC website designing से थोड़ा कम है इसी तरह से अगर आप Google पर आकर यहाँ सर्च करेंगे कुछ भी मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ graphic designing course यहाँ पर जैसे हमने लिखा अब देखेंगे 2590 बार यह सर्च किया जाता है इसका जो CPC है 2.82 डॉलर से लेकर 0.62 डॉलर अगर मैं सिर्फ लिखता हूँ graphic designing अब आप देखेंगे कि graphic designing का कितना आ रहा है यह देखें 60,500 पर मन्त और इसका CPC 4.56 डॉलर से लेकर 0.27 डॉलर तो अब आप चाहते हैं कि इस तरह का कोई tool आपको भी free में मिल जाए जिसको install करके आप चाहते हैं कि यह सभी keywords के बारे में हमें मालूम हो जाए तो उसके लिए आपको google पर search करना होगा keywords everywhere यह देख सकते है keywords everywhere हमने search कि इस पर आप click करके देख सकते हैं यहाँ पर आएंगे अब यहाँ पर आप देखेंगे तो install for chrome है और install for firefox इन दोनों में से किसी भी browser के लिए आप install करना चाहते हैं तो यह freely use कर सकते हैं यह keywords everywhere के बारे में नीचे लिखा हुआ है कि यह आपको क्या-क्या result देगा यहाँ पर देख रहा है monthly search volume cost per click adwords competition जो advertiser के बीच में competition होता है उसके बारे में तो यह 3 चीज़ें आपको दे रहा है और वह भी free में तो इसको आप install कर सकते हैं तो friends अगर आप इसी तरह के tutorial चाहते हैं तो आप मेरे talk to Guruji चैनल को subscribe जरूर करें इसी तरह के video में लेकर आता रहूंगा त अब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया thank you so much friends